Hello students, welcome to World Academy. आज हम चैप्टर फोर स्टार्ट करेंगे, अनुपात एवं समानुपात। तो इस चैप्टर का बेसिक पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है इसमें जो क्वेश्चन दिए हुए हैं एग्जाम प्रैक्टिस जो आए हुए पी वाई क्यू हैं, ये सारे के सारे सॉल्व करेंगे। और ये टोटल दस क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। तो पहले बेसिक सीखते हैं, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखो इस पर पढ़ना क्या है, इसमें कुछ है ही नहीं, बस तीन चार पॉइंट याद रखने हैं तुमको और कुछ नहीं करना है, ठीक। चाहे कोई भी एग्ज़ाम तुम दे रहे हो, एसएससी, बैंक, रेलवे, जो भी एग्ज़ाम दे रहे हो, तो जो हम बेसिक बता रहे हैं बस उसे ही ध्यान रखना, ठीक है। बाकी अगर एक्स्ट्रा कोई ज़रूरत पड़ेगी तो हम आगे क्वेश्चन में ही बताएंगे, ठीक है। तो पहली चीज़ क्या याद रखनी है, तो जिन बच्चों को पता ही नहीं कि अनुपात समानुपात होता क्या है, बिल्कुल शुरू से बता रहे हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, जैसे हमने लिखा दो बटे तीन, ठीक है, तो इसको हम लिख सकते हैं दो अनुपात तीन, ये बात क्लियर हुई, ओके। इसके बाद देखो यहाँ पे हमने चार डॉट लगा दिए और यहाँ पे हमने लिख दिया चार अनुपात छः, ठीक। तो दो अनुपात तीन और ये चार अनुपात छः, ये जो चार डॉट लगे हैं इसको समानुपात बोलते हैं। अच्छा, ये समानुपात बोलते क्यों हैं, इसका मतलब क्या है? समानुपात का मतलब समान अनुपात, मतलब ये साइन हम तब लगाएंगे जब अनुपात समान हो। क्लियर? अनुपात कैसे हो? समान। तो देखो दो बटे तीन और ये चार बटे छः, ये दोनों समान होंगे तभी हम ये लगाए हैं। देखो ट्राई करते हैं क्या ये समान है, तो देखो ये दो बटा तीन हो गया और ये चार बटा छः, अगर इसको कट करें तो दो दूनी चार, दो तिया छः, ये ये भी देखो दो बटा तीन है और ये भी दो बटा तीन है, यानी ये दोनों अनुपात क्या है, समान। क्लियर हुआ? यहाँ से एक नई चीज़, दो बटा तीन और ये चार से छः, चार बटे छः लिखेंगे क्योंकि समान अनुपात है, समान अनुपात का मतलब बराबर लगा देंगे। ये दोनों के दोनों अनुपात क्या हो गए, बराबर। दो गुणे छः बराबर तीन गुणे चार, यहाँ पे हमने क्या कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दी। समझते रहना, एक एक स्टेप बता रहे हैं, तीन चार पॉइंट है बस वही क्लियर करने हैं और कुछ नहीं। तो यहाँ पे हमने देखा कि दो की छः से गुणा हो रही है और तीन की चार से, दो की छः से गुणा हो रही है, ध्यान से देखो, दो की छः से गुणा हो रही है और तीन की चार से हो रही है। तो बचपन में एक फार्मूला पढ़ा होगा, बाह्य पदों का योग, सॉरी बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल। बिल्कुल शुरू से बता रहे हैं, आराम समझिएगा। तो ये बात तो क्लियर हो गई, ठीक है, जो हमने बताई कि दो की गुणा छः से करेंगे यानी बाहर बाहर की गुणा और अंदर अंदर की गुणा। अब इसका यूज कैसे करते हैं, जैसे कि मान लो किसी ने पूछा कि दो अनुपात एक्स समानुपात चार अनुपात छः, समझ गए। अब क्या करना है, हमने क्या कहा, बाहर बाहर की गुणा यानी बारह, अंदर अंदर की गुणा यानी चार एक्स, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, बारह बटे चार, चार तिया बारह, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, तीन। कर लोगे, कोई भी मतलब कोई भी वैल्यू तुमसे पूछे बस यही एक स्टेप फॉलो करना है, अंदर अंदर की गुणा और बाहर बाहर की गुणा। अब पहली चीज़ तो सीख गए, दूसरी चीज़ सीखिए क्या होती है।
दूसरी चीज़ में ये सीखना है कि तीन चीज़ें सीखनी है। कौन कौन सी? एक तो सीखना है तृतीया, सॉरी यहाँ से नहीं शुरू करते, मध्यानुपात से शुरू करते हैं। मध्यानुपात क्या होता है, तृतीयानुपात क्या होता है, और ये रट्टा मान लेना, तीनों चीज़ें बताएंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि इनका मध्यानुपात बताइए, इन दो संख्याओं का तृतीयानुपात बताइए, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, उसको डायरेक्ट तुम सॉल्व कर सकते हो, चाहे कोई भी एग्जाम दो। देखो मध्यानुपात, तृतीयानुपात, एक होता है चतुर्थानुपात। जिन लोगों ने एग्जाम दिए हैं वो जानते होंगे कि ये क्वेश्चन इस टाइप के आते हैं। अभी पीवाईक्यू सॉल्व कराएंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। मध्यानुपात का फॉर्मूला याद कर लो, अंडर रूट ए बी। अब जैसे किसी ने कहा कि चार और पच्चीस का मध्यानुपात बताइए, तो क्या बताओगे? अंडर रूट ए बी है, यानी चार गुणे पच्चीस, पच्चीस चौके हो गया सौ, सौ का वर्गमूल क्या होगा दस। क्लियर? हाँ, इस तरीके से सॉल्व करना। तृतीय अनुपात का फॉर्मूला क्या है, तो याद कर लो, बी स्क्वायर अपॉन ए। इसी प्रकार चतुर्थानुपात कोई पूछ ले तो क्या बताओगे? तो बी गुणे सी बटे A, B into C upon A. Clear है? दूसरा पॉइंट भी क्लियर हुआ। अगर नहीं समझ में आ रहा तो रिपीट कर लेना, पॉज कर लो, फिर से देख लो। जो जो पॉइंट बता रहे हैं इनको रिपीट रखना है, और रिपीट कर लोगे तो आज ये चैप्टर बिल्कुल कवर हो जाएगा तुम्हारा। सारे क्वेश्चन तुम ही सॉल्व करोगे, हमें नहीं सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो अच्छे से ये सारे के सारे पॉइंट जो है माइंड में सेव कर लो। इसके बाद तीसरा पॉइंट सीखिए। सारी चीज़ें जो जो बेसिक चीज़ें हैं वो हम सारे बताए दे रहे हैं, ठीक है। तीसरे पॉइंट में क्या याद रखना है? तीसरे पॉइंट में ये याद रखना है कि अगर ए अनुपात बी दिया है, ठीक है, और समानुपात सी अनुपात डी दिया है, तो अभी हमने कहा ये ए बटे बी हो जाएगा और ये हो जाएगा सी बटे डी। क्लियर? यही तो हो जाएगा। यही तो बताया कि अनुपात समान होते हैं तब ये समानुपात लगता है, तो अनुपात ये और ये अनुपात समान हो गया, समान का मतलब बराबर हो गया। क्लियर? अब यहाँ क्या होगा, यहाँ पे तीन रूल लगेंगे। कितने रूल लगेंगे? तीन रूल। तीन रूल याद रखने, बिल्कुल बहुत काम आते हैं ये रूल। तो A plus B upon A, sorry B लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम सिंस लगा देंगे। क्या लगाएंगे? सिंस। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है, इफ देन ये, सिंस देयरफॉर, देयरफॉर ये, क्लियर। चूंकि ये अतः ये, समझ गए, चूंकि इसलिए, तो ये चूंकि का निशान होता है, ये इसलिए का, ठीक है। तो A plus B upon B, C plus D upon D, इसको बोला जाता है योगानुपात। ये भी याद रखो, योगानुपात। आराम से समझा रहे हैं, कोई जल्दबाजी नहीं। अगर स्पीड धीरे लग रही है स्पीड बढ़ा के देखिए, ठीक है। इसके बाद देखिए सी अपॉन डी है तो सी प्लस डी हो जाएगा। सॉरी रुको, यहाँ पे योगानुपात हो गया। अब अंतरानुपात सीखिए, A minus B upon B, C minus D upon D. Clear? इसको क्या बोलते हैं? अंतरानुपात, अंतरानुपात। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, तीसरी चीज क्या है? योगांतरानुपात, बहुत ज्यादा यूज होता है। ए प्लस बी, अगर ऐसा लिखा है तो डायरेक्ट ये लिख सकते हो, A plus B A minus B, clear? C plus D upon C minus D, इसको बोला जाता है योगांतरानुपात। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ताकि हम आगे के चैप्टर ऐसे ही पढ़ाएं, ठीक है। और जल्दी से जल्दी अगर ये बुक कंप्लीट हो जाती है तो हम आगे जो है नई बुक स्टार्ट करेंगे। आर एस अग्रवाल, शारदा, जो बताओगे वो पढ़ा देंगे, हम सारी बुक पढ़ा चुके हैं, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन बताएंगे, ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में बताएंगे, सारे क्वेश्चन कवर करा सकते हो। और स्पीड कहो तो स्पीड से भी बता सकते हैं, जैसा कमेंट करोगे वैसा बताएंगे, ठीक है। लेकिन क्या है कि अभी मतलब यूट्यूब पे बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको कुछ नहीं आता मैथ में, तो हम उनके लिए स्पेशली मतलब लाए हुए हैं ये सीरीज, ताकि जो है वो अच्छे से सीख लें। बहुत बच्चे बीए करते हैं, नहीं समझ पाते हैं मैथ, तो उनके लिए ज़्यादा ये सही है, ठीक है। तो अच्छे से समझिए, बिल्कुल स्टार्टिंग से एक एक पॉइंट बता रहे हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे? योगांतरानुपात। और जहाँ पे प्रॉब्लम हो तुरंत कमेंट बॉक्स में बताइए, तुरंत रिप्लाई मिलेगा आपको, ठीक है। ओके, पसंद आए तो लाइक करना है और कमेंट भी करना है और सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। हाँ, कंपटीशन की सारी चीज़ें इसमें मिलेंगी और अकेडमिक भी पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं है, लेकिन टाइम मिलने पर पढ़ाएंगे, टाइम नहीं मिल रहा है ना, ऑफलाइन भी पढ़ाते हैं। तो देखो यहाँ पे योगांतरानुपात हो गया और A plus B A minus B C plus D C minus D, ये तीनों चीज़ें याद रखनी है, क्लियर। तो हमने क्या क्या सीखा? दो अनुपात तीन और चार अनुपात छः समानुपात है, तो ये दोनों के दोनों अनुपात क्या हो जाएंगे? बराबर। दो की गुणा छः से दो छंग और तीन की गुणा चार से तीन चौके, यानी बाहर वाले दो छंग बाहर वाले पदों की गुणा बराबर अंदर वाले पदों की गुणा। उस हिसाब से हम फार्मूला यूज किया यहाँ पे और एक्स की वैल्यू हमने फाइंड आउट। मान लो क्वेश्चन अगर आ जाए ऐसा तो ऐसा कर लेना, वैसे ऐसा क्वेश्चन आएगा नहीं जहाँ तक, अब ज़्यादा दयालु हुआ एग्जामिनर तो हो सकता दे दे, वैसे देगा नहीं, ठीक है, क्योंकि इजी, बहुत इजी क्वेश्चन है। इसके बाद ये क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट क्या, हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ नहीं होती, नाइन्टी परसेंट मान सकते हो, ठीक है। तो नाइन्टी परसेंट जो चांस रहते हैं क्वेश्चन इसी में से आ जाता है, ठीक है। हाँ, डायरेक्ट पूछेगा तुमसे तृतीयानुपात मध्यानुपात, अभी देखना पीवाईक्यू कराएंगे तो उसमें देखना आए होंगे, ठीक है। इसमें क्या ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर जगह ज़्यादातर यूज होते हैं फार्मूले, तो इनको अच्छे से समझ लीजिए। तीनों चीज़ें हमने बताई, यहाँ भी तीनों चीज़ें बता दी। अब ये तीन पॉइंट क्लियर हो गए। अब जो बचा हुआ पॉइंट है, बचे हुए ज़्यादा नहीं बचे हैं, बस एक दो पॉइंट बचे हैं, या यूँ समझिए पॉइंट ना के बराबर ही बचे हैं। जो बचे हैं एक्स्ट्रा पॉइंट वो हम बताते रहेंगे क्वेश्चन में। तो आप पी वाई क्यू सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो बेसिक क्लियर हुआ है। अब इसके बाद हम पी वाई क्यू करते हैं। तो देखो पी वाई क्यू पहुँचते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, आराम से समझना है, एक एक स्टेप समझिएगा ध्यान से। तो पहला क्वेश्चन देखिए, इसको थोड़ा सा ऐसे बढ़ा देते हैं, ओके, इसको ऊपर करते हैं, हम्म, अब ठीक। तो देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा है, तिरसठ सौ को, तिरसठ सौ सौ को एक्स वाई जेड के बीच में इस प्रकार बांटा जाता है कि एक्स वाई का रेशियो, एक्स और वाई का रेशियो कितना है, सात पाँच, क्लियर। और वाई जेड का रेशियो कितना है, देख लो हम कैसे लिख रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। एक्स वाई लिखा हमने, ठीक है। अब वाई जेड हमने अलग अलग क्यों नहीं लिखा, क्योंकि हम जो है तीनों का रेशियो बनाएंगे। यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक्स वाई का रेशियो है, यही चीज़ बताने वाले थे, यही चीज़ हमने अभी पिछले पीछे नहीं बताई है, ठीक है। यही चीज़ हमने कहा था क्वेश्चन बताएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ सीखिए, एक्स वाई दिया है और अच्छे से सीखिएगा, एक्स वाई दिया है और वाई जेड भी दिया, तो अलग अलग नहीं लिखना है, क्योंकि हमें क्या करना है, तीनों का रेशियो बनाना है। जब तुम्हारे पास एक्स वाई है और वाई जेड है तो तुम्हें क्या बनाना है, एक्स वाई और जेड का रेशियो। कैसे बनाएंगे, तीनों को एक साथ लिख लिया और एक्स वाई लिख लिया ये। अब वाई जेड देखो कितना दिया है, तो वाई जेड दिया है चार तीन, तो वाई की नीचे ही लिखेंगे चार और जेड के नीचे लिखेंगे तीन, क्लियर। अब देखना तीनों का रेशियो बन जाएगा, एक्स वाई जेड तीनों का, इतना कर लेंगे। यहाँ पे कोई नंबर आएगा, यहाँ पे नंबर कोई आएगा, क्योंकि जगह खाली है ना, ध्यान समझिएगा, जगह खाली है। लिखेंगे क्या, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, लिखेंगे क्या यहाँ पे, तो ये बात बहुत अच्छे से याद रखना, पड़ोसी को लिखा जाता है। फिर से सुनिए, किसको लिखेंगे, पड़ोसी को। तो पड़ोसी कौन है, देखो ध्यान से, इसके पड़ोस में है पाँच, तो इस पाँच को हम लिख लेंगे। इसके पड़ोस में कौन है, जस्ट लेफ्ट राइट देखना है, अप डाउन नहीं देखना है, तो इसके जस्ट पड़ोस में राइट में कौन है, चार। खत्म, क्लियर हो गया, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब क्या करना है, इतना लिखने के बाद मल्टीप्लाई करनी है, तो सात चौक अट्ठाईस, पाँच चौके बीस, पाँच तिया पंद्रह, अट्ठाईस बीस पंद्रह हो गया। क्वेश्चन में क्या पूछा गया ध्यान से देखिएगा, तिरसठ सौ है और तीनों में बांटा गया है, एक्स वाई जेड तीनों में बांटा गया है। तो तीनों में बांटा गया है तो जाहिर सी बात ये टोटल जो आया ये तिरसठ सौ के बराबर होगा। तो इनको जोड़ो कितना होगा, अट्ठाईस बीस अड़तालीस, अड़तालीस पंद्रह तिरसठ। तो हमारे हिसाब से तो तीनों का योग कितना है तिरसठ, और क्वेश्चन में कितना दिया है, क्वेश्चन में दिया है तिरसठ सौ। तो हम एक रेशियो की वैल्यू निकालेंगे तो तिरसठ बटे में जाएगा, कट जाएगा, तिरसठ एक कम तिरसठ और दो जीरो आ जाएंगे। तो इस एक की वैल्यू आ चुकी है, एक रेशियो की वैल्यू। कुछ भी पूछ ले तुमसे, कुछ भी, मतलब चाहे एक्स का पूछ ले तो एक्स का अट्ठाईस है, तो एक को अट्ठाईस बनाने के लिए अट्ठाईस से गुणा करेंगे तो अट्ठाईस, और जब यहाँ गुणा करोगे तो यहाँ भी गुणा होगी, तो अट्ठाईस की वैल्यू आ जाएगी अट्ठाईस सौ। यानी एक्स को कितने रुपए मिलेंगे, अट्ठाईस सौ मिलेंगे। बात क्लियर हुई? पूछा किसकी गया है, देखो ध्यान से क्वेश्चन देखो, देखो हम सारे पॉइंट बता रहे हैं। अगर तुमसे ये पूछा जाए, ध्यान से देखो, जेड के बारे में पूछा जाए कि जेड को कितने रुपए मिलेंगे, तो पंद्रह है, पंद्रह की वैल्यू निकालनी है। तो जब एक की वैल्यू सौ है तो एक को पंद्रह बनाने के लिए, पंद्रह की वैल्यू है, पंद्रह रेशियो की वैल्यू, यानी एक रेशियो की वैल्यू सौ है, एक को पंद्रह बनाने के लिए गुणे पंद्रह करेंगे, गुणे पंद्रह करेंगे, और जब यहाँ पंद्रह से गुणा कर रहे हो तो यहाँ भी तो पंद्रह से गुणा होगी, तो पंद्रह रेशियो की वैल्यू क्या आ जाएगी, पंद्रह एक कम पंद्रह, और पंद्रह की जब सौ से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, पंद्रह सौ। इससे भैया जीरो तरीके से, मतलब जीरो लेवल से कोई नहीं बताएगा इतना। एक एक पॉइंट बहुत अच्छे से समझा रहे हैं, ध्यान से समझिएगा ये सब, समझ गए? तो कोई हम स्पीड में नहीं बता रहे हैं, एक एक स्टेप बता रहे हैं। तो ये क्लियर हुआ, जेड निकाल लोगे। ऐसे ही तुमसे पूछा किसका गया है, वाई का, तो ये अब तो अपने आप निकाल सकते हो, क्योंकि हमने एक्स जेड निकाल दिया है। क्यों निकाल दिया पता है? क्योंकि वाई निकालना था और वाई तुम लोग निकाल दो। क्या है वाई की, वाई के हिस्से में कितना है, तो वाई के हिस्से में बीस है। तो जब एक की वैल्यू सौ है तो बीस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो बीस से गुणा करनी पड़ेगी इसमें, तो दो एक कम दो और फिर बाद में तीन जीरो लगा दो। कैसे, देखो बीस गुणे सौ हो जाएगा, तो दो एक कम दो, कितने जीरो हैं, तीन जीरो लगा दो। और ये हम बता चुके हैं मल्टीप्लाई, जब हम बेसिक पढ़ा रहे थे संख्या पद्धति में, तो हमने तुमको बताया भी है। क्या बताया है, नंबर नंबर की गुणा करो, तो पैंतालीस तिया कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस। बाद में ये तीन जीरो लगा दो, हो गई मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर कितना आएगा, दो हज़ार। तो ऑप्शन कौन सा हो गया, बी। क्लियर हुआ? अब हम थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे, क्योंकि अभी बेसिक था, अब बेसिक सीख चुके हो, अब थोड़ा स्पीड से काम करते हैं, ज़्यादा स्पीड में नहीं करेंगे, ठीक है, थोड़ी सी बढ़ाते हैं। तो देखो दो संख्याएं दी गई हैं, किस अनुपात में है दोनों संख्याएं, तो दो संख्याएं दी गई हैं, थोड़ा सा ऊपर करते हैं इसको। ए और बी दो संख्याएं तीन और चार के अनुपात में है, तीन और चार के अनुपात में। प्रत्येक में से तीस, प्रत्येक में तीस बढ़ाने पर अनुपात नौ दस हो जाता है। तो नौ दस का अनुपात कब होता है? जब इसमें इंक्रीमेंट होता है तीस का। हमारे हिसाब से रेशियो में कितना इंक्रीमेंट हो रहा है? चार में छः बढ़ गया दस, तीन में छः बढ़ गया नौ। हमारे हिसाब से छः का इंक्रीमेंट हुआ, क्वेश्चन में दिया है तीस, तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी आ गई? पाँच। छः पंचे तीस, छः नीचे जाएगा, हाँ पाँच आ जाएगा। अब निकालना क्या, कुछ जो भी पूछे निकाल दो। क्या निकालना है? वह संख्याएं बताइए। वह संख्याएं क्या हैं? तो संख्याएं तो तीन और चार है ना। संख्याएं क्या है? तीन और चार, तीन रेशियो चार के रूप में है। तो तीन की वैल्यू क्या आएगी? तीन पचे पंद्रह, और चार की वैल्यू क्या आएगी? जब एक की वैल्यू पाँच है तो चार की वैल्यू क्या होगी? बीस। पंद्रह और बीस इसका आंसर हो गया। लगा दो भी, क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं, तीसरा क्वेश्चन देखिए। तीसरे क्वेश्चन में ए और बी का अनुपात पाँच अनुपात दो है। इसके बाद प्रत्येक संख्या में चार दो जोड़ दिया गया, तो क्या अनुपात हो गया? नौ अनुपात चार हो गया। कितना जोड़ा गया? चार जोड़ा गया। फिर कह रहा है पाँच घटाया जाए अगर प्रत्येक संख्या से तो ए और बी का अनुपात बताओ। तो पहले हमें यहाँ से संख्याएं निकाल लेनी है, ए और बी होंगी क्या, तो कैसे निकालेंगे? तो देखो यहाँ कितने का इंक्रीमेंट हुआ? दो का, और यहाँ कितने का है? चार का इंक्रीमेंट है, चार बढ़ रहा है, तो यहाँ दो बढ़ रहा है, यहाँ चार, यानी समान बढ़ना चाहिए, अलग अलग नहीं बढ़ना चाहिए। यहाँ दो यहाँ चार, गलत बात, समान बढ़ाओ। कैसे बढ़ाएंगे? तो रेशियो समान करना है। रेशियो समान करने का तरीका हम बता चुके हैं पिछले वीडियो में, जो सीरीज एक चल रही पीवाईक्यू वाली, उसमें हमने ये तरीका बताया है कि रेशियो कैसे समान करना है। तो नौ में से चार गया पाँच, पाँच की गुणा इसमें कर दो, पच्चीस, पाँच दूनी दस, ठीक है। इसमें गुणा किससे करनी है? तो जि, जितना यहाँ डिफरेंस होगा, पाँच में से दो गया तीन, तीन नौ सत्ताईस और तीन चौके बारह। अब ये नया रेशियो बन गया। अब यहाँ इंक्रीमेंट कितने का हो रहा है? तो दो, दो रेशियो का हो रहा है, लेकिन क्वेश्चन में कितना दिया है? चार, तो यानी एक की वैल्यू, एक रेशियो की वैल्यू कितनी आ गई? दो। यानी संख्याएं क्या हो गई? पच्चीस की वैल्यू क्या होगी? पचास, और दस की वैल्यू क्या होगी? बीस, दस दूनी बीस। क्लियर? तो पचास और बीस का रेशियो हो, पचास और बीस संख्याएं हो गई। निकालना क्या है? पाँच घटाया जाए, तो यहाँ पाँच घटाया पैंतालीस, यहाँ पाँच घटाया पंद्रह, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन और एक का रेशियो आ गया। मज़ा आया? बिल्कुल। आगे बढ़िए, तीन क्वेश्चन हो गए हैं। अब चौथा क्वेश्चन देखिएगा।
आज इस चैप्टर को हम ख़त्म ही कर देंगे, ठीक है। चौथा क्वेश्चन देखिए, ए और बी का आय, देखो आय और व्यय वाला आय तो अलग तरीका अपनाना, याद रखना, ठीक है। कैसे, और सब में एक ही तरीका लगेगा, बाकी इसमें अलग लगाना। तो यहाँ पे आय हो गई टू एक्स और ये हो गई थ्री एक्स, व्यय हो गया वाई और ये हो गया टू वाई, ये व्यय हो गया, ठीक है। यहाँ पे लिखा बी के व्यय का नब्बे परसेंट, तो बी का व्यय कितना है टू वाई, नब्बे परसेंट ए के आय के बराबर, तो ए की आय कितनी है टू एक्स, ये टू ये टू कट जाएगा, जीरो जीरो कट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई नौ वाई बटे दस। आगे देखो ए और बी की बचत का अनुपात, तो बचत क्या होती है आई माइनस वे, तो बचत हो गई टू एक्स माइनस वाई, और इसकी क्या हो गई बचत three x minus two y. X की वैल्यू कितनी है नाइन वाई बटे दस माइनस वाई, तीन गुणे नाइन वाई बटे दस और ये minus two y. Clear, X की वैल्यू ये थी, वही हमने यहाँ पे रख दिया है। ये बचत का अनुपात है, आई से वाई माइनस करेंगे बचत आ जाएगी, ये एक ही बचत है, ये बी की है। वैल्यू कितनी आएगी तो नौ तिया सत्ताईस, दस वाई, सत्ताईस में से दस वाई गया, कितने बचा सात वाई। यहाँ पे नौ वाई था बच्चे बटे दस था, तो तीन नवा सत्ताईस, सत्ताईस माइनस दस वाई कितना हो जाएगा सत्ताईस माइनस दस सात वाई, सत्रह वाई है ना, कितना वाई सत्ताईस माइनस दस, हाँ ठीक सत्रह वाई। यहाँ पे देखो सत्ताईस माइनस बीस वाई सात वाई, कुछ यहाँ पे एरर लग रही है हमें, एक बार एक बार चेक करते हैं। टू एक्स ये थ्री एक्स था, और ये वाई और ये टू वाई हो गया, ठीक। और यहाँ पे लिखा है कि बी के जो बी का व्यय है उसका नब्बे प्रतिशत ए की आय है, ओके। यहाँ टू टू कट हो जाएगा तो वाई एक्स इक्वल टू आएगा नौ वाई बटे दस, ओके ये भी सही है। अब इस आय में से इसको घटाया तो टू एक्स माइनस वाई यानी ये ए की बचत आ गई, three x minus two y यानी ये बी की बचत हो गई, ठीक है। तो टू एक्स, अच्छा सॉरी यहाँ पे टू है, वही तो गलत गलत हो रहा है, ठीक। तो दो नवा अट्ठारह और दस वाई, अट्ठारह से दस वाई गया, कितना बचा आठ वाई बचा, और यहाँ नौ तिया सत्ताईस और बीस वाई घट गया तो कितना बचा आठ वाई बटे दस, और ये आ गया सात वाई बटे नौ वाई है। देखो नौ तिया सत्ताईस वाई और दस दूनी बीस, सत्ताईस माइनस बीस सात वाई बटे दस, ये दस ये दस कट गया, वाई वाई कट गया, आठ अनुपात सात आ गया, यानी ऑप्शन कौन सा हो गया बी ऑप्शन। क्लियर, इस तरीके से करेंगे, ठीक, ओके।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो ए और बी की वर्तमान आयु कितनी है? छः अनुपात पाँच। चार वर्ष पूर्व ये वर्तमान है प्रेजेंट यानी, ठीक है, पिछली वायु पिछली चार वर्ष पूर्व यानी पाँच अनुपात चार का रेशियो था चार वर्ष पूर्व। तो यहाँ गैप कितने का है? एक का गैप है, एक रेशियो का, लेकिन क्वेश्चन में चार वर्ष दिया है। तो वर्तमान आयु क्या हो जाएगी? छः चौक चौबीस और पाँच चौके बीस, ठीक। बारह वर्षों बाद पूछा गया है तो बारह जोड़ देंगे इसमें हम, तो चौबीस बारह छत्तीस और बीस बारह बत्तीस, चार नवा छत्तीस और चार अट्ठी बत्तीस, नौ आठ का रेशियो आ जाएगा। क्लियर। छठा क्वेश्चन देखिए, छः अनुपात ग्यारह दिया है संख्याओं का अनुपात, उनका अंतर, यहाँ पे अंतर कितना है पाँच का, क्वेश्चन में दिया है पैंसठ, एक की वैल्यू आ गई तेरह, तो क्या निकालना, छोटी संख्या, छोटी संख्या छः है तो छः की वैल्यू आ गई अठहत्तर। क्लियर, मज़ा आया करने में, धड़ाधड़ उड़ाते रहो। सातवां नंबर, एक्स वाई जेड का रेशियो निकालना है, तो देखो बटे में कभी भी दिया हो तो एलसीएम ले लो, तीन चार दो का एलसीएम बारह आएगा, बारह से इसमें गुणा करो तो तीन चौके बारह चार आ गया, बारह से इसमें गुणा करो तीन आ गया, बारह से इसमें गुणा करो छः आ गया। एक्स वाई जेड का रेशियो मिल गया अट्ठारह हज़ार दो सौ। टोटल वैल्यू कितनी है? चार तीन सात छः तेरह, तेरह की वैल्यू दी गई, तेरह रेशियो की कितनी? अट्ठारह दो सौ, तेरह से भाग देंगे तो एक रेशियो की वैल्यू आ गई तेरह चौकू बावन जीरो चौदह सौ। निकालना किसकी है? एक्स की वैल्यू, तो एक्स की वैल्यू क्या है? चार, तो चार की वैल्यू हो गई छप्पन, चौदह सौ, चौदह चौकू छप्पन, डी ऑप्शन। मज़ा आ रहा? बिल्कुल मज़ा आएगा, टेंशन ना लो। आठवां क्वेश्चन, तीन संख्याओं का योग दिया है, ठीक है, तो दूसरी संख्या का अनुपात पहली और दूसरी का तीन अनुपात पाँच, दूसरी तीसरी का कितना दिया है? चार अनुपात सात, तीनों का अनुपात निकालना है तो चार पड़ोसी है लिख लो, ये बता चुके हैं, पांच पड़ोसी है लिख लो, सते पैंतीस बीस बारह, ठीक है, सबको जोड़े कितना आएगा? बारह बीस कितना? बत्तीस, बत्तीस सड़सठ आ गया, सड़सठ रेशियो की वैल्यू सड़सठ ही दी है, यानी एक की वैल्यू एक, तो जो निकालना चाहो वही आंसर। दूसरी संख्या क्या है? बीस है, बीस लगा दो टिक। मज़ा आया, उड़ाते रहो उड़ाते रहो। दो क्वेश्चन खाली बचे, देखो दो संख्याएं जिनका माध्य अनुपात, मध्यानुपात बताया रूट ए बी आठ दिया है, तृतीय अनुपात यानी बी स्क्वायर अपॉन ए कितना दिया है? चौंसठ। यहाँ पे अगर स्क्वायर करेंगे तो ए बी इक्वल टू चौंसठ आ जाएगा, तो यानी कि ए की वैल्यू कितनी आ गई? चौंसठ बटे बी, तो बी क्यूब बटे ए की वैल्यू हमने रख दी है चौंसठ बटे चौंसठ नीचे आ गया, बी ऊपर जाएगा तो बी क्यूब बन जाएगा। यहाँ से बी की वैल्यू निकालेंगे तो बी की वैल्यू क्या आएगी? बी क्यूब कितना आ गया? आठ गुणे आठ गुणे आठ गुणे आठ, तो बी निकालेंगे तो आठ का घनमूल दो, आठ का दो, आठ का दो, तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह आ जाएगा। तो बी की वैल्यू सोलह है, तो सोलह जब हम यहाँ रखेंगे तो ए की वैल्यू आ जाएगी चार, तो ए की वैल्यू चार, बी की वैल्यू सोलह, चार और सोलह, आंसर आ जाएगा डी। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन, कह रहे थे पूरा चैप्टर उड़ा देंगे हम, और उड़ा ही दिया हमने। देखो okay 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 okay, इसको को देखिए, गिरीलाल हरिराम ग्यारह बटे सात गुना, तो अगर हम इसको सात मान लें तो हरीलाल का, हरिराम का, गिरीलाल का वेतन कितना हो गया, ग्यारह। इसका ग्यारह बटे सात निकालोगे ग्यारह आएगा। दिमाग से काम लेना है, नीचे वाली वैल्यू ले लिया करो, ठीक है, उसे कट करने में आसानी। चार है तो चार किसको मान लें, तो क्या लिखा, शेखर का वेतन, शेखर आ गए हैं, शेखर का जो वेतन है वो हरिराम के वेतन का तीन बटे चार है, तो हरिराम के चार मान लेते तो तीन बटे चार करेंगे तो शेखर का हो जाएगा तीन। क्लियर। हरिराम का जो वेतन है, शेखर का वेतन जो है वो हरिराम के वेतन से चार तीन बटे चार गुना है, ठीक है। आप पड़ोसी लिखेंगे, यहाँ पड़ोसी चौवालीस अट्ठाईस इक्कीस, ठीक है, ओके। अब किसका रेशियो पूछा गया, तो गिरिलाल और शेखर का, तो गिरिलाल और शेखर का रेशियो क्या आएगा, चौवालीस इक्कीस, लगा दो, ठीक है ऑप्शन। सारे के सारे निपट गए, इसीलिए हमने कहा था बेसिक सीख लोगे तो सारे क्वेश्चन अपने आप ही कर लोगे। और जहाँ ना समझ में आया हो COMMENT कीजिएगा, ठीक है, ओके। पसंद आए तो LIKE कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए, ओके, धन्यवाद। इतना वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। शुरुआत कर रहे हैं, लाइव भी पढ़ाएंगे कुछ दिनों के बाद, ठीक है। तो देखो व्यवस्था हो जाए फिर बढ़ाते हैं, ठीक है, ओके।